Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. आज हम बनाएँगे नारियल का चटनी, वो भी बहुत ही नया तरीका से। टेस्टी भी बनेगा और हेल्दी भी बनेगा। नॉर्मली हम लोग जब नारियल का चटनी बनाते हैं, होटल जैसा टेस्ट नहीं आता, लेकिन आज मैं बहुत उसी तरीका से टेस्ट से बना के दिखाऊँगी ये नारियल का chutney. Simple recipe, simple ingredient. So friends, मेरे चैनल में नई है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर शुरू करते हैं। नारियल की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले जो मेन इंग्रेडिएंट्स वो है नारियल। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक मीडियम साइज़ का नारियल लिया है। नारियल को पहले तोड़ लेती हूँ। तो इसी तरीके से देखिए नारियल को तोड़ लिया, मतलब इतना सारा ज़रूरत नहीं, मैंने एक नारियल को हाफ भाग मैंने ले लूँगी। तो इसी तरीके से मैंने काट लेती हूँ और इसको थोड़ा थोड़ा बारीक टुकड़ा में कर लेती हूँ ताकि आसानी से पिस जाएगा। छिलका आप चाहे तो निकाल सकते हैं, ऐसे फिर बिना छिलका से भी कर सकते हो। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से काट लिया, छिलका नहीं निकाले। छिलका अगर निकाल लेंगे तो थोड़ा सा इसका कलर अलग होगा। आप देखिए किस प्रोसेस में मैंने बनाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई बैठे थे, डाल देती हूँ एक से डेढ़ चम्मच ऑयल, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ। अब मैंने डाल देती हूँ मूँगफली। तो मूँगफली को अच्छी तरह से भून लेंगे। नारियल से क्वांटिटी कम होना चाहिए, मूँगफली का मतलब वन फोर्थ भाग ऐसे ही मूँगफली लेना चाहिए। इसमें क्या होगा, बहुत बढ़िया सा नारियल का टेस्ट आएगा। तो अच्छी तरह से मूंगफली को भूनना है। ऐसे इसमें क्या होगा, टेस्ट भी अच्छा आएगा, ऐसे कच्चा कच्चा फ्लेवर आएगा। तो इसलिए मूंगफली को थोड़ा सा अच्छी तरह से भूनना है। तो थोड़ी देर में ये देखिए अच्छी तरह से चटकने लगेगी। अब मैंने इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी ग्रीन चिली, दो तीन इसी तरीके से काट लिया ग्रीन चिली। आप डाल रही हो थोड़ी सी करी पत्ता, मैंने यहाँ पे फ्रेश करी पत्ता यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी करी पत्ता डाल दी और डालूँगी थोड़ी सी अदरक। रियली बहुत ही मस्त और परफेक्ट अगर टेस्ट आना है ये चटनी में तो इसी तरीक़ा से इंग्रेडिएंट्स डालना है। अभी ये मूँगफली मतलब ये ग्रीन चिली, करी पत्ता और अदरक को थोड़ी देर तक भून लेंगे। करी पत्ता भी थोड़ा सा पक जाएगा। तो देखिए किस तरीके से मैंने भून रही हूँ। ओवर कुक नहीं करना है, ऐसे पीनट्स को जलाना भी नहीं है। अब देखिए एक मिनट अच्छी तरह से भूनने के बाद ये बढ़िया सा भून गया। अब मैंने डालूंगी यहाँ पे खास इंग्रेडिएंट्स, ये है फुटाने, यानी ये देखिए चना, मतलब ये रोस्टेड चना दाल। तब मैंने ये रोस्टेड चना दाल डाल दिया। रियली बहुत बढ़िया सा इसमें चटनी में टेक्सचर भी आएगा और परफेक्ट टेस्ट भी आएगा। तो इसीलिए ये रोस्टेड चना ज़रूर डालना। होटल में हम लोग जब चटनी खाते हैं तो लगता है कि किस तरीके से बनाए, रियली इसी तरीके से इंग्रेडिएंट्स से बनाएंगे तो परफेक्ट इस चटनी का टेस्ट आएगा। तो ये देखिए सब इंग्रेडिएंट्स को बहुत बढ़िया सा भून लिया। नारियल को सबसे लास्ट में डालना है, पहले अगर नारियल को डालेंगे तो उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो सब इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से भून के आप मैंने डाल देती हूँ ये नारियल। नारियल को ज़्यादा देर तक भूनेंगे नहीं, जस्ट इसको थोड़ा सा इसी तरीके से डाल देती हूँ और तीस सेकेंड तक इसको मिलाएंगे।
नारियल को अच्छी तरह से मिला लेती हूँ और थोड़ी देर तक इसको भून लेंगे। ये जो चटनी बनेगा खास कुछ और मसाला डालूँगी वो बाद में, लेकिन पहले इसको अच्छी तरह से भून लेती हूँ और इसको ठंडा होने के बाद ही मैंने मिक्सी में पीसूँगी। तो देखिए कितना बढ़िया सा ये भून गया, मतलब परफेक्ट ये भून गया, सब इंग्रेडिएंट्स एक साथ में मिल गया। अब थोड़ा सा ठंडा होने देती हूँ। ठंडा होने के बाद मिक्सर पॉट में डाल के इसको पीसेंगे, लेकिन इसके साथ दूसरा कुछ भी इंग्रेडिएंट्स डालती हूँ। जैसे मैंने इसके साथ डाल रही हूँ, अभी देखिए इसको पॉट में डाल दे। आप डाल देती हो थोड़ी सी फ्रेश ताज़े हरे धनिया, आप चाहे तो पुदीना भी डाल सकती है। और मैं डालती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी एक चम्मच इमली की चटनी। इमली की चटनी का रेसिपी मैंने पहले शेयर कर चुकी हूँ। आप इमली का चटनी की जगह ऐसे नॉर्मली जो इमली घर में रहते हैं वो भी डाल सकते हैं। अब मैंने डालूँगी इसके साथ दो चम्मच दही। दही की जगह आप लोग पानी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन रियली बहुत बढ़िया सा टेस्ट लाने के लिए अगर दो चम्मच दही डाल देंगे ना, बहुत बढ़िया सा इसमें टेस्ट भी आएगा और परफेक्ट इसका गाढ़ापन भी आएगा। डाल देती हूँ थोड़ी सी नमक। नमक का क्वांटिटी ज़्यादा नहीं डालेंगे, तो स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। अभी सब इंग्रेडिएंट्स को मैंने मिक्सी में पीस लेती हूँ। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा मस्त इसका पीसना हो गया। आप चाहे तो धनिया का पत्ता क्वांटिटी कम कर सकते हैं, इसमें कलर थोड़ा सा सफ़ेद आएगा। मैंने थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पत्ता यूज किया तो इसीलिए थोड़ा सा ग्रीन दिख रहा है, लेकिन रियली बहुत बढ़िया सा मस्त टेस्टी बनेगा। ऐसे तो चटनी बन गया, लेकिन आप इसमें बनाऊँगी खास तड़का, जिसमें भी चटनी बहुत बढ़िया सा मस्त ये होटल जैसा टेस्ट आएगा। इसका टेक्सचर परफेक्ट है। तो आप चलिए तड़का बनाते हैं। तड़का बनाने के लिए देखिए यहाँ पे एक तड़का पैन बैठा दिया, डाल देते हुए एक चम्मच ऑयल डालेंगे, थोड़ी सी सरसों की दाने डाल देते हो, थोड़ी सी जीरा। अब डालूँगी थोड़ी सी बारीक कटा हुआ ये हरी मिर्ची। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाल ली चना दाल और देखिए उड़द दाल ज़्यादा नहीं, एक चम्मच करके चना दाल और ये उड़द दाल डाल रही। अच्छी तरह से सब इंग्रेडिएंट्स को भून लेती हूँ थोड़ी सी। इसमें जब तो कलर नहीं चेंज हो रहा है तब तक इसको भूनेंगे। थोड़ा सा भूनने में क्या होगा, ये दाल का जो टेस्ट है ना वो परफेक्ट आएगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से भून रहे। अब मैंने डाल देती हूँ यहाँ पे थोड़ी सी करी पत्ता। आप ग्रीन चिली की जगह ऐसे ड्राई चिली मतलब रेड चिली भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से सब मसाला मतलब ये जो दाल वगैरह अच्छी तरह से भुन गया। अब देखिए करी पत्ता चिली वगैरह अच्छी तरह से भुन गया, मतलब ये तड़का रेडी हो गया। अब ये गरम गरम तड़का डालते हैं ये चटनी में। रियली बहुत बढ़िया सा मस्त परफेक्ट टेस्ट आएगा इस तड़का में भी। चटनी भी परफेक्ट कंसिस्टेंसी का होना है और ये तड़का भी परफेक्ट होना है, तभी चटनी का टेस्ट आएगा। अब मैंने डाल दी थी चटनी में गरम गरम तड़का। रियली बहुत बढ़िया सा परफेक्ट टेक्सचर परफेक्ट टेस्ट के साथ मैंने शेयर किया ये चटनी का रेसिपी। कोई भी Idli Dosa ऐसे नॉर्मली पराठा के साथ भी ये चटनी खा सकते हैं। जितना बढ़िया सा देखने में लग रही उतना ही परफेक्ट इस चटनी में टेस्ट आएगा।
सो फ्रेंड्स, आप लोग भी इसी तरीके से नारियल का चटनी घर पे बना के देखिए, रियली बहुत बढ़िया सा टेस्टी भी बनेगा। आप लोग स्टोर करके भी रख सकते हैं दो से तीन दिन। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा हर दिन का न्यू रेसिपी देखने के लिए। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।